पिछले एपिसोड में आपने देखा कि निकिता को ससुराल में रहने में काफी परेशानी हो रही थी, क्योंकि वह गांव के ऐसे माहौल में नहीं रही थी। कुछ ही दिनों में वह काफी चिड़चिड़ी हो गई थी और नमन से इस बारे में बात करती है। वहीं रमा और रामनाथ भी अपनी बहू की परेशानी समझ रहे थे। जब रमा उनसे बात करने जाती है तो वह हैरान रह जाती है। आखिर क्या कर रही थी निकिता? चलिए देखते हैं आगे। रमा कमरे में जाती है तो देखती है निकिता बैग में अपना सामान पैक कर रही थी और साथ में रो भी रही थी। निकिता बेटा, ये क्या कर रही है? कहाँ जा रही है तू? मुझे नहीं रहना है यहाँ। नहीं नहीं बेटा, ऐसा नहीं बोलते। क्या बात हो गई? मेरा दम घुटता है इस घर में, ऊपर से आपका बेटा धोखेबाज है। मतलब मैंने नमन को बोला है, वो मेहनत कर रहा है बेटा, जैसे ही उसके पास पैसे आते हैं मैं तेरे लिए सब कुछ बना देगा। बात वो नहीं है, अभी एक हफ्ता पहले नमन सुबह निकला हुआ रात का घर आया था। क्या आप जानते हैं वह कहाँ गया था? डेयरी पर ही गया होगा। नहीं गया, मैंने पायल से पूछा था। उस दिन तो पायल ने दूध भी निकाल कर नहीं दिया था नमन को। क्या? तो फिर कहाँ गया था? मैंने पूछा नमन से, लेकिन वह कुछ नहीं बता रहा। बस इसलिए मुझे नहीं रहना। लगता है वह किसी और से प्यार करता है। नहीं बेटा, मैं मेरे बेटे को जानती हूँ, वो सिर्फ तुम्हें चाहता है। तभी घर का दरवाजा बजता है और रमा दरवाजा खोलती है। वहां निकिता के मम्मी पापा आए थे। समधन जी, समधी जी, आप? मैंने ही बुलाया है मम्मी पापा को।
समधन जी, क्या बात हो गई? निकिता ने रोते रोते फोन किया था, हम परेशान हो गए।
ऊपर से ये कह रही थी मुझे लेने आओ, हुआ क्या है? मुझे तो खुद कुछ नहीं पता, अभी उसने बताया है।
आप बैठिए अंदर, बातें करते हैं। निकिता बेटा ऐसे घर छोड़कर नहीं जाते।
तो मैं क्या करूं पापा जी? एक तो इस घर में मेरा वैसे ही मन नहीं लग रहा था, कोई सुविधा नहीं है, इतने गंदे बाथरूम, हर जगह मिट्टी।
ये तो एडजस्ट करना पड़ेगा बेटी।
पर मेरा पति धोखेबाज है, ये नहीं एडजस्ट कर सकती मैं।
बेटा ऐसे दामाद जी पर इल्जाम कैसे लगा सकती हो तुम?
मैं कोई इल्जाम नहीं लगा रही, पायल से पूछ लीजिए आप। बताओ पायल। मुझे क्या पता था क्या चल रहा है, मुझे तो बस भाभी ने पूछा तो मैंने सच बता दिया। अभी एक हफ्ते पहले नमन सुबह छह बजे घर से निकला था और रात को ग्यारह बजे घर आया है। जब मैंने पूछा कहाँ गया तो बोला डेयरी पर था। बोलो ना पायल। हाँ हाँ, लेकिन भैया ने उस दिन दूध धोने से मना किया था।
ये सब क्या है समधन जी? और दामाद जी है कहाँ पर?
बस इसी बात पर हमारा झगड़ा हो गया था। मुझे बस अभी यहाँ नहीं रहना है। एक बार नमन से बात तो कर ले। आप मुझे लेने आए हैं या उनसे बात करने आए हैं? अगर आपको नहीं लेकर जाना तो सीधा बोल दो, मैं खुद भी जा सकती हूँ।
बेटा इतनी जल्दबाजी नहीं करते, तुम्हारी अब शादी हो चुकी है। अगर नमन सुबह चला भी गया तो क्या मालूम कहाँ गया है वो।
तो फिर बता क्यों नहीं रहा कि कहाँ गया है? ऐसा क्या राज है? शांत रह निकिता, आज नमन आएगा तो मैं उससे तेरे सामने बात करूंगी। मैं आप सबके सामने हाथ जोड़ती हूँ, मुझे एक बार यहाँ से जाने दीजिए। मेरा दिमाग ठीक नहीं है, कहीं मैं कुछ गलत ना कर दूं।
नहीं नहीं बेटा, ऐसा मत बोल। अगर तेरा मन खराब है तो तू एक बार रह ले मम्मी पापा के पास, फिर नमन तुझे खुद लेने आएगा।
ठीक है समधी जी, एक बार हम इसे ले जाते हैं।
हाँ, थोड़ा इसका मन ठीक हो जाएगा।
हाँ, तो आखिरकार निकिता अपने माँ बाप के साथ वापस अपने मायके आ जाती है। वहीं जब रात को नमन घर आता है तो उसे बहुत बुरा लगता है। बेटा, कहाँ गया था उस दिन सुबह? और बता क्यों नहीं रहा?
माँ बाबूजी बता दूँगा। एक बार मुझे अकेले में खुद के साथ वक्त बिताना है। प्लीज़ मुझे परेशान मत करो। इसे क्या हो गया है?
पता नहीं आजकल खोया खोया रहता है, खुश भी नहीं रहता, कुछ बताता भी नहीं है। तो आखिर नमन किस बात से इतना परेशान था? वह क्यों नहीं बता रहा था कि वह कहाँ गया था? नमन अपने कमरे में आ जाता है और रोने लग जाता है।
निकिता, तुम क्यों नहीं समझती मुझे? मैं धोखेबाज नहीं हूँ। मैं भी तुमसे प्यार करता हूँ। तुम क्यों चली गई? <laughs>
असल में निकिता के जाने से नमन बहुत दुखी था, लेकिन अभी वह किसी वक्त का इंतज़ार कर रहा था। तभी नमन निकिता को फ़ोन लगाता है, कॉल पर।
निकिता, तुम मुझे बिना बताए क्यों चली आई? मैंने तुमसे बोला था ना, मैं कुछ गलत नहीं कर रहा था।
तो फिर मुझे बता क्यों नहीं रहे, उस दिन कहाँ गायब थे?
मैं किसी ज़रूरी काम से गया था।
ऐसा क्या ज़रूरी काम था? ठीक है, मत बताओ, मुझे भी कोई शौक नहीं है उस घर में रहने का।
तुम इस घर में वैसे ही परेशान थी। इस वजह से ही छोड़कर गई हो या मेरी वजह से छोड़कर गई हो?
दोनों ही वजह है, बस तुम्हारी वजह से मैं जल्दी आई, वरना मुझे थोड़ा वक्त और रहना पड़ता है ऐसी गंदी जगह पर।
निकिता, ऐसे मत बोलो। ये हमारा घर है। मैं तुम्हारे लिए सब बना दूँगा।
कब बनाओगे? अब तो वैसे भी तुम मुझे धोखा दे चुके हो, मैं कभी नहीं आऊँगी।
निकिता, मैं तुमसे प्यार करता हूँ और तुम भी तो मुझसे प्यार करती हो। तुम नहीं छोड़ सकती मुझे।
मैं कुछ भी कर सकती हूँ। निकिता गुस्से में फ़ोन रख देती है, लेकिन बाद में वह खुद भी काफ़ी रोती है, क्योंकि वो भी रिश्ता खराब नहीं करना चाहती थी। वहीं नमन भी बहुत परेशान था। अगले दिन दोबारा नमन निकिता को फ़ोन करता है, लेकिन वो फ़ोन नहीं उठाती और तीन चार दिन तक फ़ोन ना उठाने पर नमन उसके घर लेने पहुँच जाता है। दामाद जी अच्छा हुआ आप आ गए। निकिता को किसी से बात तक नहीं करनी है, बस कमरे में बैठकर रोती रहती है।
हाँ बेटा, आखिर हुआ क्या है तुम दोनों के बीच में? मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा। मम्मी जी, पापा जी, कुछ भी नहीं हुआ है। बस उसका घर में मन नहीं लगता और मैंने उसके साथ कुछ भी गलत नहीं किया है।
जाओ ना बेटा, वो अपने कमरे में है, उसे मनाओ जाकर।
हाँ मैं उसे लेने ही आया हूँ मम्मी जी।
तो नमन उसके कमरे में जाता है, लेकिन निकिता दरवाज़ा नहीं खोलती। चले जाओ नमन, मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी।
निकिता, मैं तुम्हें लेने आया हूँ। अपने घर चलो।
मुझे नहीं रहना उस घर में और ना ही तुम्हारे साथ रहना है। चले जाओ वरना अच्छा नहीं होगा।
नहीं, मैं तुम्हें लिए बिना नहीं जाऊँगा।
नमन बार बार उससे रिक्वेस्ट करता है, लेकिन निकिता दरवाज़ा नहीं खोलती और उसे धमकी देती है। आखिर हार मानकर नमन वहाँ से वापस घर आ जाता है। बेटा क्या हुआ? बहू को लेकर नहीं आया?
वो आ ही नहीं रही माँ, मैं क्या करूँ? आ जाएगी बेटा, उसे थोड़ा वक्त दो, कोई परेशानी वाली बात नहीं है।
भाभी के बिना तो घर भी सूना सूना लगता है।
चिंता मत करो पायल, मैं उसे ज़रूर ले आऊँगा। बस कुछ वक्त की ही बात है, जैसा वो चाहेगी वैसा ही होगा।
लेकिन कैसे होगा बेटा? मैं तो कहती हूँ कहीं से थोड़े बहुत पैसों का इंतज़ाम करके उसके हिसाब से थोड़ी व्यवस्था कर दे।
हम्म देखता हूँ।
तभी नमन के पास एक कॉल आता है और बात करने के बाद वह बहुत खुश हो जाता है। अरे क्या हुआ बेटा? बहू का फ़ोन था क्या?
नहीं माँ, तो किसका फोन था? तू इतना खुश कैसे है? बाद में बताऊंगा। और आज से डेयरी वाला काम बंद कर रहा हूँ, उस गाय को भी बेच देता हूँ मैं। अरे डेयरी बंद कर देगा तो काम क्या करेगा? बस मुझे काम मिला है, मैं बाद में बताता हूँ। बाकी जरूरी काम निपटा लूं पहले।
तो नमन गाय को बेच देता है और अपनी डेयरी का सामान भी बेचकर डेयरी बंद कर देता है। वहीं उसके घर वाले भी हैरान थे कि आखिर नमन क्या काम कर रहा था। कुछ दिनों में नमन काम पर जाने लगा था। वह सुबह जाता और रात को आता। बेटा तो क्या काम करता है, फिर से वही होना शुरू हो गया जो बहू कहती थी।
तू सुबह निकलता है, रात को आता है, आखिर क्या कारण है?
बेटा तो कुछ गलत तो नहीं कर रहा ना?
नहीं माँ बाबूजी, आप चिंता मत करो।
दूसरी तरफ निकिता को नमन की बहुत याद आती थी और वह उससे दूर होकर बहुत उदास रहने लगी थी, लेकिन उसकी ईगो और गुस्सा उसे झुकने नहीं दे रहा था। कुछ दिन बाद,
निकिता बेटा, मैं देख रहा हूँ कि तू बिल्कुल भी खुश नहीं है। तू चली क्यों नहीं जाती अपने ससुराल?
पापा मुझे नहीं जाना, आप मुझे बार बार वहां जाने के लिए मत कहिए। बेटा अगर तू शादी से खुश नहीं है तो तलाक देकर खत्म करना बात को। मैं क्यों तलाक दूं? मैंने नमन से अपनी मर्जी से शादी की है, उसे मेरे लिए सब करना होगा, झुकना भी होगा।
तो तू उसे मौका ही नहीं दे रही। वो तो आया था, तूने तो बात तक नहीं की। फोन करता है तो तू फोन नहीं उठाती उसका।
हाँ तो इतनी आसानी से थोड़ी ना सब कुछ ठीक कर दूंगी, फिर उसे मेरी कद्र कैसे होगी? तभी दीपा के पास फोन आता है। वह एक मिनट के लिए बात करती है और परेशान हो जाती है।
क्या हुआ? तुम क्यों इतनी परेशान हो गई हो? किसकी कॉल थी?
नमन की दूसरी शादी हो रही है। ये बात सुनकर निकिता के पैरों तले जमीन खिसक जाती है। क्या ये सच नहीं हो सकता? नमन ऐसा नहीं कर सकता मेरे साथ।
दीपा, ये तुम्हें किसने बताया?
अभी नमन की बहन का फोन आया था। निकिता जोर जोर से रोने लग जाती है। मुझे लेकर चलो ना उसके पास, जल्दी पापा प्लीज।
बेटा क्या फायदा, तू तो उसके पास रहना ही नहीं चाहती। अब वो तो अपनी जिंदगी में आगे ही बढ़ेगा ना, पीछे थोड़ी ना जाएगा।
ऐसे कैसे कर सकता है वह? मैं उससे प्यार करती हूँ और वह भी मुझसे प्यार करता था। बेटा छोड़ना, तेरा तो वैसे भी ससुराल में मन नहीं लगता। हम तेरे लिए कोई अमीर घर का लड़का देख देंगे, बड़े से घर में करेंगे तेरी शादी। नहीं, मैं वहां रह लूंगी। अब तो वहां मेरा मन लगने भी लगा था, बस मैंने ही बात बढ़ा दी थी।
तू तो कहती थी नमन धोखेबाज है।
नहीं, उसने धोखा नहीं दिया, बस वह मुझे बता नहीं रहा था कि वह क्या काम कर रहा है। मुझे लेकर चलो पापा प्लीज, जल्दी। तो निकिता उनसे रिक्वेस्ट करती है। फिर राजेश और दीपा उसे लेकर नमन के घर जाती हैं और निकिता वहां पहुंचकर सब कुछ देखकर हैरान रह जाती है। और सामने नमन का पूरा परिवार था, पर नमन नहीं था। तुम्हारा ही इंतजार था निकिता, आओ। ये सब क्या है? दूसरी बहू के लिए घर का हुलिया बदल दिया, घर सजा रखा है। निकिता भाभी अंदर तो आओ, देखो तो घर। नमन कहाँ है? वह शादी कर रहा है ना? तभी निकिता नमन के कमरे में जाती है और देखती है कि कमरा भी बहुत सुंदर सजाया हुआ था। वहां एयर कंडीशनर भी लगा हुआ था। वहीं कमरे के साथ एक बड़ा सा अटैच टॉयलेट बाथरूम भी बन गया था। दूसरी शादी करने के लिए घर भी तैयार करवा लिया और जब मैंने बोला तब उसे कुछ नहीं हुआ। एसी भी लग गया है। तभी पीछे से नमन आता है और उसको गले से लगा लेता है।
पागल हो तुम सच में।
कितनी भोली हो भाभी। <laughs> तभी घर के सभी लोग हंसने लग जाते हैं और निकिता को कुछ समझ नहीं आता। सब हंस क्यों रहे हैं?
ये सब तुम्हारे लिए करवाया है, भला तुम्हें छोड़कर मैं कहीं और शादी करूंगा क्या? हाँ बेटी।
ये बात सुनकर निकिता रोने लगती है। ये सब क्या हो रहा है? सबकी मिली भगत है। मम्मी पापा, आपने भी कुछ नहीं बताया।
हाँ बेटा, हमें तो सब पता था, लेकिन तुझे समझाने के लिए हम सब चुप थे।
पर ये सब हुआ कैसे?
उस दिन जब मैं एक दिन के लिए सुबह से रात तक गया हुआ था, मैं बिजली विभाग ऑफिसर का पेपर देने गया था और किस्मत से मैं पास हो गया। दो साल से तैयारी कर रहा था।
क्या तुम ऑफिसर बन गए सच में?
हाँ निकिता, इसी चीज का तो इंतजार था और सैलरी आते ही मैंने कुछ और पैसों का इंतजाम किया और तुम्हारे लिए इस घर को रहने लायक बना दिया। बाकी धीरे धीरे और अच्छा बना दूंगा।
निकिता खुशी से उसे गले लगा लेती है। क्या ये बात सबको पता थी?
हाँ बेटा, पास होने के बाद इसने सबको बता दिया था, तुम्हारे मम्मी पापा को भी, लेकिन किसी ने भी तुम्हें नहीं बताया।
हम तुम्हें सरप्राइज देना चाहते थे।
अब कभी मत जाना मुझे छोड़कर।
मैं तो गुस्से में गई थी, छोड़ा थोड़ी ना था तुम्हें, माफ कर दो। तभी निकिता सभी से माफी मांगती है और खुशी खुशी अपने ससुराल में रहने लगती है। सभी बहुत खुश थे कि निकिता ससुराल में वापस आ गई थी। नमन भी जानता था कि निकिता की कोई गलती नहीं थी, क्योंकि वह शहर के माहौल से आई थी और यह बात नमन के घर वाले भी समझते थे। इसलिए नमन ने कड़ी मेहनत कर उस जगह को निकिता के लायक बनाया और हर कहानी की तरह इस कहानी का भी अंत खुशियों से भरा था। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये हमारी स्टोरी? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।